Hello everyone, I am Riddhiran, you watching Sky Is The Limit. So आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे UNIVERSITY STUDENTS के लिए कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। और भी आप बोल सकते हैं बहुत सारे स्टेट के बारे में आपको पता चलेगा जिस स्टेट्स में एग्जाम अभी कैंसिल कर चुका गया है, पर वो लोग भी ugc guideline के लिए वेट कर रहे हैं। एंड ugc guideline कब तक आ सकता है इसका भी अब आप बोल सकते हैं एक हिंट हम लोगों को मिल रहा है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाला है हर एक UNIVERSITY STUDENTS के लिए। वीडियो को अंत तक जरूर देखना और अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको जरूरी दबा देना ताकि आपको इस चैनल रिलेटेड हर एक अपडेट टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो चलिए वन बाय वन आपको बता देते हैं कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट न्यूज़ आया है। देखिए सबसे पहले सुबह एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आया था जो आप देख सकते हैं यहाँ पे पंजाब जो है, पंजाब गवर्नमेंट से अब ये बोल दिया गया है कि पंजाब में कोई भी under graduate and post graduate exam अभी नहीं होगा, वो लोग एग्जाम कैंसिल कर रहे हैं। पर यह भी बोला जा रहा है कि ugc guideline अगर कुछ डिफरेंट बोले, क्योंकि वहाँ पे अभी तक कुछ अनाउंसमेंट नहीं किया गया है, मॉडलिटीज़ के बारे में कुछ नहीं बोला गया अभी तक कि किस बेसिस पे नंबर मिलेगा। अभी सिर्फ ये बोला गया है कि एग्जाम कैंसिल किया जा रहा है जब जब आपका एग्जाम था। ugc guideline फॉलो किया जाएगा पंजाब में, ये अभी अनाउंस कर दिया गया है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन, राजस्थान से भी कुछ टाइम पहले मुझे पता चला कि राजस्थान से भी अभी बोल दिया गया है कि आप लोगों का एग्जाम कैंसिल हो गया है। जो जो under graduate and post graduate students हैं उनके लिए राजस्थान गवर्नमेंट ने ये बोल दिया है कि उनका एग्जाम इस टाइम के अंदर नहीं होगा। पर ये लोग भी अभी तक कोई भी मॉडलिटीज़ अभी तक आप बोल सकते हैं सामने नहीं लाए, क्योंकि ये लोग भी ugc का गाइडलाइन का वेट कर रहे हैं। तो राजस्थान एंड आप बोल सकते हैं, अ, पंजाब, ये जो दो स्टेट मैंने बोला अभी वो आप बोल सकते हैं लिस्ट में आ चुके हैं। जो लिस्ट में पहले से महाराष्ट्र, हरियाणा, मध्य प्रदेश, आप बोल सकते हैं वेस्ट बंगाल, ये सब जो स्टेट्स है ऑलरेडी थे, उड़ीसा, क्योंकि वो लोग ऑलरेडी एग्जाम कैंसिल कर चुके थे। तो बहुत सारा स्टेट अभी एक टीम में आ चुके हैं जो लोग एग्जाम कैंसिल कर चुके हैं। हर एक आप बोल सकते हैं यूजी एंड पीजी स्टूडेंट्स का। अब ugc guideline तक वो दो स्टेट आप बोल सकते हैं पंजाब एंड राजस्थान अभी वेट करेंगे कि ugc क्या बोलेंगे, उसके बाद हो सकता है वो लोग कुछ डिफरेंट आप बोल सकते हैं आप लोगों को मॉडलिटीज आपके सामने पेश करें। तो मैक्सिमम अभी ये भी लग रहा है कि ugc exam cancel करेंगे, क्योंकि इतना सारा स्टेट का आप बोल सकते हैं, आप बोल सकते हैं उल्टा, आप, मुझे नहीं लगता कि ugc सोचेंगे, क्योंकि ugc जो बोल सकते हैं जो ugc का जो, अ, कुहाद कमेटी है वो भी है हरियाणा का कमेटी, और हरियाणा गवर्नमेंट बहुत दिन पहले ही आप बोल सकते हैं ये बोल चुके हैं कि वो लोग एग्जाम नहीं लेंगे। ये सब अगर छोड़ भी दे, देश का सिचुएशन इस टाइम में जो है उसके मुझे लगता है उसके हित में अगर सोचा जाए तो ज़रूरी इस टाइम के अंदर एग्जाम कैंसिल करना चाहिए। तो ugc फाइनली क्या बोलते हैं फाइनल सेमेस्टर स्टूडेंट्स के लिए, फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए एंड इंटरमीडिएट स्टूडेंट्स के लिए हम लोगों को थोड़ा और दिन वेट करना पड़ेगा।
अब चलिए इंडिया टीवी में क्या बोला जा रहा है वो हम लोग आपको दिखा देते हैं। देखिए इंडिया टीवी में ये आया था, यहाँ पे ये बोला जा रहा है विद इन टू डेज आपको आप बोल सकते हैं ugc guideline मिल जाएंगे, क्योंकि कुहाद कमेटी जो है ऑलरेडी बोल चुके हैं कि वो लोग क्या डिसीजन लिए हैं। तो इसमें कितना आप बोल सकते हैं ट्रूथ है, अभी तक ये प्रूव नहीं हुआ है, पर मुझे लगता है कि ये हो सकता है, क्योंकि अभी बोल सकते हैं बहुत सारा स्टेट ऑलरेडी डिसीजन दे चुके हैं एंड ugc guideline के लिए वो लोग वेट कर रहे हैं। तो मुझे लगता है विद इन टू डेज हो सकता है ugc का गाइडलाइन आ जाए। और ये दो स्टेट का जो न्यूज़ है मुझे लगा कि आप लोगों को ज़रूरी बताना चाहिए कि और भी बहुत सारा स्टेट ऐसे हैं जो कि एग्जाम कैंसिल कर रहे हैं। तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके मस्त बताना, वीडियो अच्छा लगा कर देना लाइक, शेयर मस्ट करना, और अगर इस चैनल पर है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको जरूरी दबा देना, ताकि आपको इस चैनल रिलेटेड हर एक अपडेट टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्द नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।